बहुत ही अच्छी दवाई बताने के लिए आया हूँ, जो ना आप लोगों को ना अपने प्रैक्टिस में शायद आप लोग अपने यूज़ करते ही होंगे, उपयोग करते ही होंगे। तो वह जानना बहुत ज़रूरी है कि हम लोग जो भी मेडिसिन यूज़ कर रहे हैं उसका कहाँ कहाँ पे कैसे कैसे उपयोग होता है। तो आज मैं आप लोगों को हजरुलयहूद भस्म के बारे में बताने के लिए आया हूँ। इसको ना संगे यहूद भस्म भी बोलते हैं। तो यह ना एक ना पत्थर होता है। अब जब क्या हुआ कि मुग़ल लोग आए भारत में, तुर्क लोग आए, मतलब टर्की से जब लोग आए आक्रमणकारी, फिर उसके बाद में हुण आए, बहुत सारे ऐसे लोग आए जो ना भारत पे भारत में सोना लेने के लिए आए। तो वह अपने साथ में जब यहाँ आए तो उन्होंने यहाँ पे बहुत मतलब विध्वंस किया बहुत सारा, लेकिन साथ में वह ना अपने साथ में कुछ कुछ चिकित्सीय कुछ दवाइयाँ भी लेके आए। क्योंकि ना वो लोग जो ये मुग़ल और अरब लोग थे तो वो लोग रेगिस्तान में रहते थे, तो वहाँ पर ना Kidney stone की प्रॉब्लम बहुत होती थी क्योंकि पानी की कमी होती थी। तो वहाँ पे जो हकीम लोग थे पहले के ज़माने के, तो उन लोगों ने ना एक ना किताब है इस्लाम में, तारीख़ इस्लाम करके, उसमें बहुत सारे मेडिसिन वाले चीज़ें बताई गई हैं। तो जब मुग़ल लोग आए ना या अरब लोग जो आए तो वहाँ पे रेगिस्तान बहुत रहता था, पानी की कमी होती थी, तो उन लोगों को ना Kidney stone होते थे। तो उन लोगों ने कुछ ऐसे रिसर्चेस किए वहाँ पे, तो उनको ना एक ना बेर की तरह से सवा इंच लंबा एक पत्थर मिला, मतलब कोई पहाड़ से, तो उसको उन्होंने चिकित्सा के रूप में प्रयोग करना शुरू किया। तो वो Kidney stone के लिए बहुत अच्छी दवाई बता दी गई। तो फिर ना वो हकीम लोग अपने साथ लेके आए भारत में, क्योंकि जब मुग़ल लोग आए, अरब लोग आए, तो उनको भारत बहुत अच्छा लगा, तो वो यहाँ राज करने लगे राज करने लगे लेकिन Kidney stone तो हो ही रहा था, तो अपने साथ हकीम लोग को भी लाए। और आयुर्वेद में इसका फिर प्रयोग बाद में किया जाने लगा जब मुग़ल आए ना उसके बाद में। फिर बाद में सिद्ध योग संग्रह नाम का जो किताब है उसमें भी संस्कृत में इसके बारे में लिखा हुआ है। और दूसरा है कि रसामृत नाम का जो ग्रंथ है उसमें भी इसके बारे में लिखा है, लेकिन इसका नाम यही रखा गया हजरुलयहूद भस्म। यह शब्द जो है यह यूनानी शब्द है, मतलब उर्दू शब्द फारसी शब्द से बना है हजरुलयहूद भस्म। तो इसको संग यहूद भी बोलते हैं। तो इसके बारे में मैं आप लोगों को बताने के लिए आया हूँ। तो इसको ना पत्थर पत्थर बेर भी कहते हैं, मतलब इसका आकार जो रहता है, जो पत्थर मिलता है क्रूड फॉर्म में, वह कैसा मिलता है, तो एक पत्थर की तरह मिलता है। तो यह ना इसमें ऐसे बेर की तरह ही सारा आकार रहता है और बेर का कलर जैसा ही रहता है। दूसरा है कि इसमें रेशे रेशे भी रहते हैं, तो ऐसे लगता है कि बेर ही है पत्थर के रूप में। उसी तरह से सवा इंच लंबा होता है और आकार में, डायमेंशन में एकदम बदर की तरह ही होता है। तो इसको ना शोधन करने के लिए बताया है कि इस पत्थर को, जिसको पत्थर बेर बोलते हैं, संग हजरुलयहूद भस्म जिससे बनता है वह पत्थर को बदर पत्थर बेर कहते हैं। उसको ना क्या करना है कि सात बार तपा देना है, पूरी तरह से गर्म करना है और कुल्थी के काढ़ा में उसको बार बार डुबाना है। तो इस तरह से इसका शोधन हो जाता है। उसके बाद में इसका भस्म बताने के लिए बनाने के लिए बोल रहे हैं कि इसका ना इसको कूटना है इमाम दस्ते में, मतलब खल खलबत्ते में इसको कूटते जाना है। इमाम दस्ता को उर्दू शब्द है, खलबत्ता को ही बोलते हैं। तो उसमें कूट के इसका सूक्ष्म चूर्ण बना लेना है, फिर कपड़े से छान देना है, फिर उसमें तीन दिन तक मूली के स्वरस में मर्दन करके सुखा देना है। और उसके बाद में लघु पुट में आंच देना है और फिर जब वह स्वांग शीत हो जाए, ठंडा हो जाए, तब वह जो टिकिया है उसको निकाल कर पीस लेना है। और इसको फिर कपड़े से पोंछ पोंछ कर धोकर सूक्ष्म करके फिर गुलाब का अर्क या चंदन आदि अर्क में तीन दिन तक मर्दन करना है। अगर पिष्टी बनाना है ना, एकदम फाइन पाउडर और पिष्टी शीत वीर्यात्मक बनाना है ना, तो गुलाब का अर्क से या चंदनादि अर्क में उसको पूरी तरह से पीस के और ऐसे भावना दे दे के और उसको छाया शुष्क करके, मतलब धूप में नहीं सुखाना है, छाया शुष्क करके और शीशी में भरकर रख लेना है। कई लोग जो है ना केले का जो ये रहता है स्तंभ रहता है उसके स्वरस से करते हैं या मूले के स्वरस की साथ भावना देकर फिर पिष्टी बनाते हैं। तो पिष्टी के लिए गुलाब का अर्क बहुत श्रेष्ठ बताया गया है। गुलाब जो रहता है वो शीतल रहता है रोज, और दूसरी तरह से चंदनादि अर्क भी बहुत शीतल रहता है। तो अब इस तरह से ये पिष्टी बन जाती है। तो जिसको हम लोग हजरुलयहूद भस्म बोलते हैं, ये एक तरह से पिष्टी फॉर्म में मिलती है मार्केट में। तो इसका क्या क्या काम रहता है वो मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, जो आप लोगों को बहुत ज़्यादा उपयोगी रहेगा। तो फिर ये किडनी स्टोन्स में बहुत अच्छा काम करती है, मतलब वृक्क में अगर किडनीज में कहीं भी कैलिक्स में या कहीं भी ना अगर स्टोन रहा तो उसमें अगर इसका प्रयोग कर दिया जाए ना तो इसका प्रभाव है या अपना प्रभाव से जितना भी किडनी में स्टोन है उसको ना चूरा चूरा करके, मतलब जिस तरह से सैंड होता है उस तरह से पार्टिकल्स में ऐसे ब्रेक डाउन करके और निकाल देता है। उसी तरह से अगर यूरिन जो है वो रुक रुक के आ रहा है तो यह मूत्रल है, बहुत अच्छा, मतलब इसका प्रभाव ऐसा है कि यूरिनेशन अच्छे से करता है। तो जो रुक रुक के पेशाब आ रहा है, यूरिनेशन हो रहा है रुक रुक के, वह पूरी तरह से ठीक कर देता है, मतलब मूत्र अच्छे से आने लगता है। तीसरा है कि पेशाब में अगर जलन हो रही है, मतलब बर्निंग मिक्चुरेशन अगर हो रहा है, तो हजरुलयहूद भस्म आप लोगों ने दे दिया तो यह ना जलन को पूरी तरह से ठीक करता है। क्यों? क्योंकि यह पिष्टी जो है गुलाब अर्क अर्क से बनाई है और इसकी मात्रा कितनी है तो एक रत्ती से दो रत्ती इतना तक देना चाहिए। बच्चों में एक रत्ती तक दे सकते हैं, बड़ों में दो रत्ती तक, और ज़्यादा से ज़्यादा बीस रत्ती तक भी दिया जा सकता है। मतलब बीस रत्ती तक देने से भी कोई साइड इफेक्ट नहीं होता। बस ये देखना है कि गर्भवती स्त्रियों को और लैक्टेटिंग मदर्स जो है, स्तनपान कराने वाली स्त्रियां मा, माताएं हैं, उनको ना थोड़ा ये ध्यान से दीजिए कि ज़्यादा डोज में ना दे, क्योंकि अग्निमांद्य हो जाएगा तो स्त्रोतोरोजन्य संप्राप्ति होने का डर रहता है। फिर कभी कभी ना ये होता है पेनफुल मिक्चुरेशन होता है, मतलब यूरिन पास करते टाइम बहुत ज़्यादा दर्द होने लगता है, बहुत ज़्यादा पेन होने लगता है, तब इसको आ, आ, जो पेनफुल मिक्चुरेशन होता है उसमें देने से बहुत अच्छा फायदा होता है। फिर अगर पेशाब खुल के नहीं आ रहा है, थोड़ा रुक के आ रहा है, फिर रेसिडुअल यूरिन जो है वो यूरिनरी ब्लैडर में जमा है, तो उस कंडीशन में भी अगर इसको दे दिया जाए तो मूत्रल होने की वजह से अच्छे से मूत्र प्रवृत्ति करने लगता है। इसी तरह से जब किडनी में स्टोन रहता है तो हाइड्रोनेफ्रोसिस होता है, मतलब किडनी के ऊपर पानी जमा हो जाता है, तो उसमें भी ये क्या करता है कि स्टोन को तो निकाल ही देगा, फोड़ फोड़ के निकाल देगा। मतलब इसमें इतना गुण है कि Kidney stone जो कैल्शियम ऑक्सलेट रहता है, कैल्शियम फॉस्फेट रहता है, उसको ना ब्रेक डाउन कर देता है अपने प्रभाव से, तोड़ देता है। और दूसरा क्या है, मतलब ये तोड़ने की भी शक्ति और शीत वीर्यात्मक भी है, इसमें डबल काम होता है। और फिर क्या करता है कि जो मूत्र रुका हुआ है और उसकी वजह से ये अवरोध होने की वजह से किडनीज के ऊपर ना पूरा ये हुआ रहता है हाइड्रोनेफ्रोसिस पूरा, और फिर उसमें पेट दर्द भी हो रहा होता है, वहाँ पे किडनी की तरफ बहुत ज़्यादा पेन हो रहा होता है, तो जब यूरिन पास होने लगता है तो वह दर्द कम हो जाता है। उसी तरह से इसका प्रयोग जो है बाह्य उपयोग अगर देखेंगे हजरुलयहूद भस्म का, तो इसका प्रयोग जो है वो दांत खाद खुजली में, मतलब जो विचर्चिका होता है, विपादिका होता है, हर तरह के ईचिंग में इसका बहुत अच्छा फायदा होता है। फिर रिंग वॉर्म जो रहता है, फंगल इन्फेक्शन, उसमें इसका बाह्य उपयोग करने से बहुत अच्छा फायदा होता है। फिर फोड़े फुंसी अगर हैं शरीर में, अभी क्या है गर्मी में घमौरियाँ बहुत हो रही हैं, फिर बहुत ज़्यादा फोड़े वगैरह हो रहे हैं, तो यह जो यजरल हजरुलयहूद भस्म है इसको पिष्टी के रूप में रहता है, तो ये शीत वीर्यात्मक रहता है। अगर इसको लगा दिया जाए ना तो ये जल्दी से हील कर देता है फोड़े फुंसी को, मतलब जो भी इन्फेक्शन है स्किन में उसको ये पूरी तरह से ठीक कर देता है। उसी तरह से अगर किडनी में बहुत ज़्यादा पेन हो रहा है, किसी ना किसी वजह से बहुत ज़्यादा कॉलिकी पेन हो रहा है किडनी में, वो किडनी से रेडिएट होकर निकल रहा है, तो अगर हजरुलयहूद भस्म को दे दिया जाए गोक्षुरादि क्वाथ के साथ या पुनर्नवादि क्वाथ के साथ या वरुणादि क्वाथ के साथ दे दिया जाए, तो यह ना अच्छे से ना किडनी का जो पेन है वह कम कर देता है। त्वचा रोगों में जैसे बताया कि यह पित्त शामक है और शीत वीर्यात्मक है, तो इसीलिए ना त्वचा रोगों में जो रक्त दुष्टिजन्य जितने भी त्वचा रोग है उसमें ये बहुत अच्छा काम करता है। अब इसका बच्चों में एक रत्ती तक एक सौ पच्चीस मिलीग्राम तक इसका प्रयोग किया जाता है, बड़ों में दो रत्ती तक मतलब दो सौ पचास मिलीग्राम तक इसका प्रयोग किया जाता है, बहुत अच्छा फायदा होता है। मध्यम खुराक जो रहता है, अभी सभी का अग्नि के हिसाब से हम लोग ना डोज डिसाइड करते हैं, तो मध्यम खुराक जो रहता है वह दो रत्ती मतलब दो सौ पचास मिलीग्राम और मैक्सिमम देना है तो चार रत्ती तक पाँच सौ मिलीग्राम तक देना है। उसी तरह से मध्यम खुराक जो बच्चों में है, जो बच्चों का अग्नि ठीक है और उनको ज़रूरत है Kidney stone होने की वजह से, तो उनको एक रत्ती से दो रत्ती तक बच्चों को दे सकते हैं। और सबसे ज़्यादा मैक्सिमम डोज कितना देना है तो ये बीस एम बीस रत्ती तक, बीस चुटकी, मतलब ऐसे पेशेंट को लीजिए बीस चुटकी तक दे सकते हैं। अगर Kidney stone बहुत बड़ा है ना तो इसका डोज भी बढ़ा सकते हैं। और दूसरा है कि सुबह और शाम दो टाइम खाने के पहले अपान वायु पे अगर दे देंगे तो बहुत अच्छा फायदा होगा। और यह कब लेना चाहिए तो ऐसा बताया गया है ग्रंथों में, सिद्धयोग के संग्रह में ऐसा बताया है कि खाने के पहले लें और खाली पेट लें तो वह ज़्यादा अच्छा काम करता है, और सुबह शाम लेना चाहिए। इसका अनुपान है तो गुनगुना पानी है, फिर लस्सी है, लस्सी के साथ ले सकते हैं, तक्र जिसको बोलते हैं तक्र के साथ दे सकते हैं, गोक्षुरादिक्वात के साथ दे सकते हैं, पुनर्नवादिक्वात के साथ दे सकते हैं, पुनर्नवारिष्ट के साथ दे सकते हैं, फिर गोखरू काढ़ा करके यहाँ पर मिलता है उसके साथ दे सकते हैं। और इसका दुष्प्रभाव तो ऐसा देखने को नहीं मिलता है, बस ये है कि अग्निमांद्यता कर देता है। और दूसरा क्या है ना कि हजरुलयहूद भस्म जो है यह आयुर्वेद ने एक्सेप्ट किया है, यह असली में है तो यूनानी मेडिसिन का दवाई। अब यह पिष्टी जो रहती रहती है हजरुलयहूद भस्म, यह मूत्रल रहती है, मतलब इसका सेवन करने से यूरिन बहुत अच्छे से फॉर्म होता है और बहुत अच्छे से किडनी से यूरिनेशन होने लगता है, किडनी से फिल्टर होके यूरिन आने लगता है, तो बहुत अच्छा मूत्र प्रवृत्ति होने लगती है। फिर यह पित्त शामक है, मतलब ये शीत वीर्यात्मक होने की वजह से यह ना पित्त का शमन कर देता है। इसमें अश्मरी भेदन के गुण हैं, ठीक है, वह है, लेकिन यह पित्त का शमन भी करता है। दूसरा है कि वमन हर है, अगर बहुत ज़्यादा ना Kidney stone है और किडनी में बहुत ज़्यादा अटक रहा है तो बॉडी में यूरिया बढ़ रहा है, यूरिया बढ़ने की वजह से वॉमिटिंग आने लगती है, जी मिचलाने लगता है, तो अगर हजरुलयहूद भस्म देंगे तो ये शीत वीर्यात्मक होने से नॉर्मल उल्टी को भी, मतलब जो छर्दी रोग है उसको भी ठीक कर देगा। और दूसरा किडनी से रिलेटेड जो पैथोलॉजी है, किडनी से रिलेटेड जो संप्राप्ति है उसको ये भंग करके वमन को रोक देता है। इसलिए हजरुलयहूद भस्म को हम लोग वमन और वमन हर या छर्दिघ्न इस रूप से इसको जानते हैं। दूसरा है कि अश्मरी का शूल हर है, मतलब जो Kidney stone की वजह से जो दर्द हो रहा है, पेन हो रहा है, उसको अगर हजरुलयहूद भस्म दे दिया जाए, और वो भी किसके साथ देना है तो दशमूलारिष्ट के साथ देना है, खाने के पहले दे दिया तो ना ये तुरंत ही ठीक कर देता है। हजरुलयहूद भस्म को अगर और ताकतवर बनाना है कि यह ना स्मूथली ये स्टोन को फोड़ के और अच्छे से निकाल दे और कोई इंजुरी ना हो, तो अब पीड़क्स नहीं लेना चाहिए, मतलब पच्चीस एम एल पहले खाने के पहले, पच्चीस एम एल खाने के बाद, अगर इस तरह से हजरुलयहूद भस्म दे दिया गया ना, और वो भी मात्रा हमें डिसाइड करना है, बच्चों में एक रत्ती से दो रत्ती, जो बड़े लोग जो हैं युवावस्था में हैं उनको कैसे करना है तो एक रत्ती से चार रत्ती तक, चार रत्ती तक भी दिया जा सकता है। अगर ऐसे भी अग्नि और स्ट्रांग है और Kidney stone मल्टीपल स्टोन है किडनी में, यह मेन Kidney stone की दवाई है, और तो मल्टीपल स्टोन है तो उसमें क्या करना है कि हम लोग बीस रत्ती तक, मतलब दो सौ एम जी एम तक भी दे सकते हैं, तो बहुत अच्छा फायदा होता है। फिर इसके बाद ना और देखेंगे तो बीस रत्ती तक भी दे सकते हैं, two hundred two thousand M G M देखा जाए तो वो चालीस चालीस ये हो गया, रत्ती हो गया, उतना मात्रा में भी, लेकिन अग्नि पहले देखेंगे उस हिसाब से इसको डिसाइड करना चाहिए। उसी तरह से नारियल के पानी के साथ अगर दे देंगे तो यह और अच्छा प्रभावशाली काम करता है, और या फिर अश्मरी नाशक कोई भी काढ़ा के साथ अगर दे दिया जाए तो यह बहुत अच्छा काम करता है। नॉर्मली क्या करते हैं कि लोग पेटेंटेड मेडिसिन बनाते हैं, उसमें हजरुलयहूद भस्म रहता है, तो वह Kidney stone जैसे कोई कोई कंपनी बनाती है, मैं यहाँ नाम नहीं ले सकता, उसमें हजरुलयहूद भस्म जरूर रहता है, जो Kidney stone को निकालने वाली दवाइयाँ रहती हैं। उसी तरह से चंद्र प्रभावटी के साथ, गोक्षुरादि गुग्गुल के साथ इसका प्रयोग अगर साथ में किया जाए तो वह मूत्र प्रवृत्ति अच्छा करेगा। गोक्षुरादि गुग्गुल, चंद्र प्रभावटी क्लेद को निकालेगा और इसका काम है अश्मरी का भेदन करके मूत्र शर्करा के रूप में निकाल, ऐसे सॉफ्ट छोटे छोटे पार्टिकल्स में ये करके ब्रेक डाउन करके और इसको निकालना, तो यह बहुत अच्छा दवाई है। दूसरा क्या है कि किसी तरह से यह अगर यूरिन रिटेंशन हो गया, मतलब यूरिन आ नहीं रहा है और रास्ता रुका हुआ है और उसकी वजह से पूरा किडनी भर गया है यूरिन यूरिन से, तो ऐसे कंडीशन में भी हजरुलयहूद भस्म दे दिया तो इसका कार्य है मूत्रल, तो ये स्त्रोतोरोजन्य संप्राप्ति को भंग कर देता है। तो अपने आप, अब ये पत्थर ही है ना, पत्थर का ही पिष्टी बना हुआ है, तो इसमें ऐसा ऐसा गुणधर्म है कि जो भी स्त्रोतोरोध है, अब स्त्रोतोरोध जो हुआ होगा वह किससे हुआ होगा, ज़्यादा ज़्यादा कफ से हुआ होगा या आम से हुआ होगा या कचरा जमा होगा। अब ये पत्थर है, अगर यहाँ पर कुछ चीज़ सॉफ्ट चीज़ अटका हुआ है या स्नेहांश अटका हुआ है, मैं पत्थर से उसको साफ कर देता हूँ। उसी तरह से ये जो भस्म रहता है, हजरुलयहूद भस्म की जो पिष्टी रहती है वह पत्थर जैसा ही रहता है ना, तो वो चिकनाहट को, आम को पूरी तरह से खोल देता है, तो रास्ता खुल जाएगा, अपने मूत्र प्रवृत्ति होने लगती है। ये बेसिक कॉन्सेप्ट आपको कोई कॉलेज में नहीं बताएगा कि मूत्रल कार्य कैसे होता है, तो वही याद रखिएगा। उसी तरह से अगर पथरी बहुत ज़्यादा बड़ी नहीं हुई है, बहुत ज़्यादा Kidney stone सॉफ्ट है, तो इसका प्रयोग करने से बिना ऑपरेशन के ही जो Kidney stone है ना वो अपने आप आसानी से निकल जाता है। उसके लिए हमें सर्जरी करना ही जरूरी नहीं रहता। और दूसरा क्या है ना कि इसका सेवन अगर तीन महीने तक किया जाए, ये याद रखिए कि कितना मैक्सिमम कर सकते हैं, तीन महीने तक ही करना चाहिए। ज़्यादा अगर करेंगे तो फिर ये नुकसान दे सकता है। जो भी दवाई है उसका एक मात्रा और डोज और ड्यूरेशन यह जानना बहुत ज़रूरी होता है। तो इसको ना तीन महीने से ज़्यादा नहीं देना है, ये बात हमेशा याद रखिए। तो यह क्या करता है कि पथरी को गला देता है, गला देता है मतलब ब्रेक डाउन कर देता है और पूरे अच्छे से उसको स्मूथली निकाल देता है। और अगर अवपीड़क स्नेह का प्रयोग किया जाए, मतलब खाने के पहले पच्चीस एम एल घी का प्रयोग और खाने के बाद पच्चीस एम एल गाय का घी का प्रयोग किया जाए, तो ना वहाँ पे ये हो जाता है, स्नेहन हो जाता है और स्टोन निकलते टाइम कभी भी इंजुरी नहीं होती, ब्लड नहीं आता, तो पेशेंट को ना बहुत रिलीफ मिलता है, पेन भी कम हो गया, दर्द भी कम हो गया, यूरिनेशन भी होने लगा और Kidney stone भी निकल गया। मैंने ऐसे Kidney stone के पेशेंट को फोर्टीन डेज में, मतलब बड़ा सबसे बड़ा मेरा तेईस एम एम का था Kidney stone, उसको मैंने, और वो भी ये देखना है कि वात वातज मूत्र वातज मूत्र कृच्छता है क्या, पित्तज है क्या, कफज है क्या। अश्मरी भी देखेंगे तो वातज है क्या अश्मरी, पित्तज है क्या, या फिर कफज है क्या, सान्निपातिक है क्या, जो सिम्टम दिखेंगे उस हिसाब से वह अश्मरी का गुणधर्म रहता है और उस हिसाब से हजरुलयहूद भस्म का योजना करना चाहिए। जैसे कि अगर हमें कफनाशक अगर करना है तो हम लोग आरगवद्यादि कषाय के साथ इसका प्रयोग करेंगे तो कफ का भी शमन होगा और अच्छे से अश्मरी भी निकलेगा। अगर हमें पित्त वाला करना है तो पित्तज अश्मरी है तो हमें काकोल्यादि गण के दवाइयों के साथ इसका प्रयोग करना चाहिए। अगर वातज है तो उसमें तो दशमूल है, बृहद पंचमूल है, बहुत सारे ऐसे द्रव्य हैं जो वात का भी शमन, निर्गुंडी क्वाथ है, रासना सप्तक क्वाथ है, इन सब के साथ अगर दे दिया जाए ना तो वो, या भद्र दारवादी क्वाथ इस तरह से बताया है, या लघु पंचमूल, बृहद पंचमूल, दशमूल, इस तरह के क्वाथ के साथ अगर दे दिया जाए तो अश्मरी को वो निकाल देता है। ब्लाइंडली कोई भी दवाई कोई भी पेशेंट को मत दीजिए, ये एलोपैथी नहीं है, आयुर्वेद है। तो आयुर्वेद में कुछ नियम बताएं, वातज मूत्र शर्करा रहे, वातज मूत्राश्मरी रहे तो अलग चिकित्सा रहती है, पित्तज रहे ये मूत्र शर्करा या पित्तज मूत्राश्मरी रहे तो अलग चिकित्सा रहती है, कफज अगर रहे तो अलग चिकित्सा रहती है, सान्निपातिक रहे तो अलग रहती है। तो हमें ना ये चिकित्सा के लिए पहले दोषों को देखना जरूरी है और कौन सा दोष वहाँ पे इन्वॉल्व है, कौन सा प्रीडोमिनेंस करके रह रहा है, और उस हिसाब से अगर चिकित्सा करेंगे तो चिकित्सा सफल होगी। अगर आपना ऐसे आएगा कोई भी पेशेंट, हजरुलयहूद भस्म दे दो और उसको दे दो, फिर ठीक हो गया तो किस्मत है हमारी या उसकी किस्मत है, और नहीं ठीक हुआ तो आयुर्वेद बेकार है। यह नहीं है आयुर्वेद। आयुर्वेद के लिए प्रॉपर डायग्नोसिस होना जरूरी है और हेतु सेवन होना जरूरी है। हेतु सेवन में यह भी हो सकता है मूत्राश्मरी क्या है कि वेगावरोधजन्य संप्राप्ति होगी, मतलब मूत्र वेग को बहुत देर देर तक धारण करके रखना। जैसे कोई लोग रहते हैं ना जो कॉल सेंटर में जाते हैं या ऑफिशियल वर्क में रहते हैं, तो उनको इतना ज़्यादा टाइम ही नहीं मिलता, एक सेकंड भी टाइम नहीं मिलता कि यूरिन पास करें। अब वो किडनी को पूरा मूत्र वेग को रोकेंगे, अब मूत्र वेग अगर रुकेगा तो वायु प्रकुपित होगा, वायु प्रकुपित होगा तो वह रुक्ष गुण बढ़ेगा, रुक्ष गुण बढ़ेगा तो जितना भी कचरा है कैल्शियम ऑक्सलेट के फॉर्म में वह सब जमा हो के या तो वो किडनी का स्टोन बनेगा, यूरेटर का स्टोन बनेगा, यूरिनरी ब्लैडर का बनेगा, कहीं ना कहीं वो स्टोन फॉर्मेशन करेगा। तो वेगावरोध जो है वह पूरी तरह से टालना चाहिए। दूसरा, कुछ लोग पानी कम पीते हैं, टाइम ही नहीं मिलता है। आज एक डॉक्टर जी आई थी सुबह, वो बोल रही थी कि मुझे मैं पूरा दिन में एक गिलास ही पानी पीती हूँ। हमने उतना डायग्नोज किया, वो पानी नहीं पीते हैं, तो उनको Kidney stone तो जरूर ही होगा ना। उसमें यह भी हो सकता है कि क्लेदक कफ ज़्यादा बढ़ा होगा और शरीर में तृप्ति बहुत ज़्यादा बढ़ी है, तो तृप्तिघ्न गण की दवाइयाँ देके और जो क्लेदक कफ का आवरण है जिससे प्यास नहीं लग रही है वह हम निकाल देंगे तो प्यास लगने लगे। लेकिन एक गिलास पानी पी के ही वह रह रही है, ये तो बहुत ऐसे खतरनाक है ना, Kidney stone होने के चांसेस है। कोई भी इंसान जो है नॉर्मल ह्यूमन ह्यूमन का बॉडी जो है उसको पानी चाहिए ही चाहिए, और वो भी अग्नि को अच्छा करके तब पानी पीना है। ऐसा नहीं कि पानी पी रहे हैं पी रहे हैं और अग्नि मंदता हो रही है और तब भी पानी पी रहे हैं पी रहे हैं, उससे और दूसरी बीमारियां हो जाती हैं। आम जन्य जितने भी है, आमवात हो जाता है, फिर रूमेटॉइड अर्थराइटिस हो गए, रोमैटिक हार्ट डिजीज हो सकता है जिसको हम आर ए डी इस तरह से rheumatic heart R H D rheumatic heart disease इस तरह से बोलते हैं।
तो यह पानी पीना है, जो एलोपैथी डॉक्टर्स बोलते हैं कि आप पानी पीजिए, बहुत ज़्यादा पानी पीजिए, वह गलत है। अग्नि के सापेक्ष जितना जरूरत है उस हिसाब से पानी पीना चाहिए। उसी तरह से ये मूत्रावरोध को ठीक करती है। मूत्रावरोध को लिए मैंने एक बताया कि जैसे ये दरवाज़ा है, यहाँ पर ना बहुत ज़्यादा स्नेहांश ऐसे लगा दिया, ऐसा ऐसा कुछ तो क्रीम या कुछ ऐसा चीज़ लगा दिया जो स्नेहांश की तरह है, रास्ता को ब्लॉक कर रहा है। तो अगर मैंने पत्थर लाया, पत्थर से उसको ऐसे साफ किया या कोई इंस्ट्रूमेंट से साफ किया तो रास्ता खुल जाएगा और मुझे निकलना इजी जाएगा। उसी तरह से मूत्रावरोध जब रहता है, यूरिन निकल नहीं पा रहा और कुछ आम संचिति रहती है वहाँ पे स्रोतस में या टॉक्सिन्स रहते हैं, किसी न किसी तरह से अवरोध हो रहा है, तो अवरोध को कौन दूर करेगा? तो यह बदराश्म चूर्ण, सॉरी बदराश्म मैं बोल रहा हूँ, सॉरी हजरुलयहूद भस्म पूरी तरह से ठीक कर देता है। दूसरा क्या है कि यह ना ये Kidney stone है उसको भी ब्रेक डाउन कर देता है। और ऐसा देखने में आता है हजरुलयहूद भस्म दिया गया है ना पेशेंट लोग को, तो Kidney stone तेईस एम एम, बीस एम एम, पंद्रह एम एम, दस एम एम, ऐसे मल्टीपल स्टोन वाले भी पेशेंट आते हैं, बोथ साइड में रहते हैं। जब हजरुलयहूद भस्म को अच्छे मूत्रल दवाई के साथ दिया गया, अनुपान के साथ सुबह शाम दिया गया, तो इससे ना क्या हुआ कि जो स्टोन था ना वो आसानी से निकल गया। और दूसरा निकलते टाइम ना ऐसा पेशेंट को फील हुआ कि जैसे रेत होता है, सैंड होता है, उस तरह से बालू के कण निकल रहे हैं, क्योंकि जो भी यूरेथ्रा होता है ना वो बहुत सेंसिटिव होता है, कुछ भी चीज़ निकलता है तो समझ आता है। तो उन लोगों ने पेशेंट ने वो निकाल के और धो के फिर ऐसे दिखाया कि सच में ऐसा निकलता है। जो प्रत्यक्ष देखा हुआ है वही मैं आप लोगों से शेयर कर रहा हूँ। तो हजरुलयहूद भस्म का प्रयोग बहुत अच्छा रहता है। इसको अगर दो रत्ती हजरुलयहूद भस्म दो रत्ती ले लिया हमने और यवक्षार ले लिया दो रत्ती, गोक्षरादि क्वाथ के साथ ले लिया, तो पथरी पे बहुत अच्छा रिजल्ट आता है, बहुत अच्छा रिजल्ट आता है और बिना ऑपरेशन के पथरी को अच्छे से निकाल देती है। दूसरा यह कैसे काम करती है, तो मूत्र कृच्छता में भी काम करती है, जिसमें यूरिन फॉर्मेशन नहीं हो रहा है। एक तो रहता है यूरिन का निकलना जो मार्गावरोधजन्य संबंध, एक यूरिन बन ही नहीं रहा है, तो यह क्या है कि मूत्रल है, मूत्र को मूत्र प्रवृत्ति जो है उसको एनहांस कर देती है अपने प्रभाव से, तो अपना यूरिन फॉर्मेशन होने लगता है। तो और अगर मूत्र शर्करा रहा, मतलब सैंड की तरह अटका अटका है थोड़ा थोड़ा पूरा किडनीज में, यूरेटर में, तो एक काम और कर सकते हैं कि अगर बड़ा स्टोन रहे और यह तो फोड़ने वाली दवाई हमें मिल गई, हमें ना कनकासव देना है, जो ना क्या होता है कि जिस तरह से हम लंग्स में देते हैं तो ब्रोंको डायलेटर होता है, तो यह यहाँ पे यूरेटर वगैरह को डायलेट करता है। कनकासव का अपना प्रॉपर्टी रहता है कि वो डायलेट करता है, जब डायलेटेशन होगा तो अपने आप वो रास्ता खुलने से अपने आप जो भी भाव पदार्थ है वो निकलने लगेंगे। इसलिए कनकासव का प्रयोग खाने के पहले करिए, एक एक तोला मात्रा में करिए पानी के साथ। और दूसरा ना हजरुलयहूद भस्म दीजिए या गोक्षुरादि क्वाथ दीजिए, वरुणादि क्वाथ दीजिए, पुनर्नवा का अरिष्ट दीजिए, या पुनर्नवा अष्टकवाद दीजिए, या इस तरह से पुनर्नवा और जो मूत्रल दवाइयाँ हैं उनका प्रयोग करने से ना बहुत अच्छा फायदा हो जाता है। मैंने अपने पेशेंट में इसका सफलतम प्रयोग किया है। मैं पेटेंटेड मेडिसिन कम यूज़ करता हूँ और जो ग्रंथोक्त मेडिसिन है वह यूज़ करता हूँ। और हम इसको ये पूरी तरह से नहीं बोल सकते कि यह मुगलों ने दिया है तो हम नहीं छुएंगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मुगल लोग जब आए यहाँ पर तो उन्होंने बहुत अच्छी चीज़ें भी दी हमें, हमें ताजमहल दिया, हमें कुतुब मीनार दिया, हमें जो भी ये लोग आक्रमण करे आए ना, उन लोगों ने किया जो किया वो किया। हर इंसान का ना हमें अच्छा चीज़ भी देखना चाहिए। तो उन्होंने कला संस्कृति जो चीज़ दिया और चिकित्सा में बहुत अच्छा अच्छा दवाई दिया है, जो यूनानी मेडिसिन से आयुर्वेद ने एक्सेप्ट किया है। आयुर्वेद के साथ सिद्धांत है कि जैन लोगों का, जैन दर्शन का अनेकांतवाद को एक्सेप्ट करता है, मतलब आपका भी मत हम ले लेंगे, आपका भी, वो बताया ना उसमें स्यादवाद में बताया है। आप लोग ना भारतीय दर्शन का इतिहास ऐसे करके बुक है, उसमें बताया है कि स्यादवाद, स्याद अस्ति स्याद नास्ति, वो एक्सेप्ट करो, मतलब ये है ये नहीं है, इसको भी एक्सेप्ट करो। वो कुछ और बोलेगा उसको भी एक्सेप्ट करो, उसको भी करो। उसके बाद में सारा चीज़ एक्सेप्ट करने के बाद चिकित्सा भी ना सब तरह का लेना है। और उन्होंने बोला है कि आपके अपने शास्त्र से नहीं, दूसरे शास्त्रों में भी जाके आप अच्छी चीज़ें लेके आइए, पढ़ के लाइए और आयुर्वेद में इम्प्लीमेंट करिए। तो इसीलिए ना यूनानी मेथड का ये जो है संगेश्व भस्म, संग यहूद भस्म, सॉरी संग यहूद भस्म या हजरल यहूद भस्म, इसका प्रयोग आयुर्वेद चिकित्सा में किया जाता है। तो ये मूत्रल है, पित्त शामक है, वमनहर है, वृक्क शूल अगर हो रहा है, मतलब किडनी में पेनफुल पेन बहुत ज़्यादा हो रहा है, हाइड्रोनेफ्रोसिस है, मतलब बहुत ज़्यादा मूत्र संचिति हो गई है, मूत्र कृच्छता हो गई है, फिर मूत्राघात हो गया है, उन सबको ये ठीक कर देता है, स्टोन को निकाल देता है, मार्गावरोधजन्य संप्राप्ति ठीक करता है और वमन में अच्छा काम करता है। दाद खाद खुजली जो स्किन डिजीजेस है, फोड़े फुंसियाँ, इन सब में बहुत अच्छा काम करता है। इसका प्रयोग आप लोग करिएगा। मैंने मात्रा बता दिया है, एक रत्ती से दो रत्ती। अब इसमें इतना बताने लायक नहीं है। Kidney stone को ये फायदा करता है। और जो जो हमारे द्रव्य हैं, वात शामक जो मूत्रल द्रव्य हैं, उसके सामने उसके साथ में जो व्याधि है, वातज अश्मरी है, उसमें वैसा दवाई दीजिए। पित्तज है तो पित्त वाला दीजिए, कफज है तो कफज वाला, सन्निपातिक तो सन्निपातिक वाला। उस तरह का दवाई का अनुपान के साथ इसका प्रयोग करने से हंड्रेड परसेंट फायदा होता है। तीन महीने मैक्सिमम देना चाहिए। अब कभी कभी क्या होता है कि बड़ा बड़ा Kidney stone होता है और बहुत ज़्यादा कड़क हो जाता है, बहुत ज़्यादा सूख जाता है, उसमें रुक्षता आई रहती है, तो उसमें अगर वो मेडिसिन से नहीं निकल पा रहे तो कोई बात नहीं, उसमें चरक संहिता में बताया है कि इसको शस्त्र कर्म कर सकते हैं, सर्जरी करके निकाल सकते हैं। अगर वह निकल रहा है आप ये हजरुलयहूद भस्म से और तीन महीने में फिफ्टी परसेंट रह गया है या सपोज टेन परसेंट रह गया है Kidney stone, ये भेदन कर करके निकाल रहे हैं, निकाल रहे हैं, निकाल रहे हैं। अब एकदम फास्ट तो करेगा नहीं एलोपैथी की तरह, धीरे धीरे जड़ से निकालता है। लेकिन अगर तीन महीने के बाद थोड़ा वो रह गया Kidney stone का पार्ट, सोनोग्राफी में पता चला कि अभी भी है, कोई बात नहीं, हमें थोड़ा ब्रेक करना है, पंद्रह दिन बीस दिन ब्रेक करके फिर से इसका प्रयोग कर सकते हैं। तो यह ना और अच्छा फायदा करेगा ब्रेक लेके कहीं आता हो, कंटिन्यू नहीं देना चाहिए, ऐसे शास्त्रों में बताया। आप लोग के और भी कोई क्वेश्चन वगैरह रहेंगे इसके रिलेटेड तो मुझे पूछ सकते हैं। अभी क्योंकि ज़्यादा बताने लायक नहीं है तो मैं अभी का बंद करता हूँ अपना, और आप लोगों को नमस्ते प्रणाम बोलता हूँ। डॉक्टर वंदना पाठक मैडम जी नमस्ते प्रणाम आपको। डॉक्टर सविता जी नमस्ते प्रणाम आपको। डॉक्टर ज्योतिपाल जी नमस्ते प्रणाम आपको। डॉक्टर रजनीश शर्मा जी नमस्ते प्रणाम आपको। जैसे पहाड़ को फोड़ना होता है तो पहाड़ को फोड़ने के लिए डायनामाइट लगाते हैं, डायनामाइट का ऐसा ब्लास्ट करते हैं तो पहाड़ के जो पत्थर रहते हैं वो उसमें क्रैक्स आते हैं और वो गिर जाते हैं और सुरंग बनाने में बहुत ईजी जाता है। जो टनल मशीन वगैरह रहते हैं ना, वो भी अगर जब चलते हैं और गोल गोल टनल बना रहे हैं, अब यहाँ पर पुणे मेट्रो का काम चल रहा है तो बहुत सारा भाग जो है ना वह नीचे से आ रहे हैं, मतलब ज़मीन के नीचे से बहुत सारे स्टेशन बन रहे हैं, तो वहाँ पर टनल मशीन आई है, फॉरेन से आई है, तो वहाँ पर ना डायनामाइट लगा के पहले तो ये करते हैं, मतलब बॉम्ब ब्लास्ट करते हैं, और वहाँ पे जब बड़े बड़े पत्थर जो रहते हैं वो टूट जाते हैं, तो टनल मशीन गोल गोल कर करके कर करके आगे बढ़ते जाते हैं और सुरंग बनते जाती है, टनल बनता है और फिर वो मेट्रो का काम हो रहा है। उसी तरह से यह क्या है, यह एक डायनामाइट की तरह है जो Kidney stone को फोड़ देता है, इतना अच्छा फायदा होता है। बदराश्म का भी इसी तरह से काम होता है, लेकिन हजरुलयहूद भस्म का जो है वह काम एकदम अद्वितीय है, बहुत अच्छा रिजल्ट आता है। आप लोग इसका प्रयोग करिए और आप लोग करिए अच्छा क्वालिटी का, बहुत अच्छा फायदा होगा। डॉक्टर सत्यभान जी नमस्ते प्रणाम आपको। डॉक्टर प्रियंका जी नमस्ते प्रणाम आपको। डॉक्टर रेणु पनवर जी नमस्ते, शुभ संध्या आपको भी। डॉक्टर दिलीप जी नमस्ते प्रणाम आपको। डॉक्टर राकेश जी नमस्ते प्रणाम आपको। डॉक्टर अभिषेक शर्मा जी आपको भी कोटि कोटि प्रणाम। डॉक्टर सोनम जी नमस्ते प्रणाम आपको। डॉक्टर गरिमा गुप्ता मैम नमस्ते प्रणाम आपको। डॉक्टर सविता जी पूछ रही हैं कि क्रॉनिक सिस्टाइटिस में कैसे यूज करें और कितने दिन दें। क्रॉनिक सिस्टाइटिस है ना, तो ये सिस्टाइटिस इन्फ्लेमेशन को ठीक नहीं करेगा, उसमें आपको ना ए के टी देना पड़ेगा आयुर्वेद का, अमृता गुगुल, कैशोर गुगुल, त्रिफला गुगुल, उसके साथ में इसको देंगे तो बहुत अच्छा, क्योंकि ये मूत्र प्रवृत्ति अच्छा करता है, तो उसको देना है। और दूसरा और क्या करना है, तो उसमें सूक्ष्म त्रिफला दे सकते हैं। और जैसे बर्निंग मिक्चुरेशन अगर हो रहा है उशीरासव दे सकते हैं, सारी वाद्यासव दे सकते हैं। अगर पेन हो रहा है, वात का फल संप्राप्ति है, तो दशमूलारिष्ट दे सकते हैं। जो जो सिम्टम है और जो जो मेडिसिन है वह बहुत ज़्यादा पेन हो रहा है तो ऐसा कर सकते हैं कि घी में निर्गुंडी का काढ़ा दे दीजिए और खाने के पहले वो पिला दीजिए और पच्चीस एम एल तक, और खाने के बाद दे दीजिए। घी में निर्गुंडी का स्वरस या काढ़ा या निर्गुंडी से सिद्ध किया हुआ घृत, इस तरह से देंगे ना तो अपीड़क नहीं होगा और वह जाके वायु का भी शमन करेगा, किडनीज के रास्ता में जो अवरोधात्मक संबंध उसको खोल देगा। और फिर हजरुलयहूद भस्म तो तोड़ेगा, तोड़ फोड़ करता है डायनामाइट की तरह, वो पूरा स्टोन पूरी तरह से डिजॉल्व हो जाता है। और डिजॉल्व का मतलब ब्रेक डाउन हो जाता है, डिजॉल्व नहीं होगा वो ब्रेक डाउन होगा और बालू के कण की तरह निकलते रहता है, निकलते रहता है। डॉक्टर रजनीश शर्मा जी बोल रहे हैं कि सर श्रिंकन किडनीज में दे सकते हैं क्या? अगर दे सकते हो कौन से अनुपान से दे? श्रिंकन किडनीज में तो पहले तो श्रिंक हो गया किडनी, किडनी फेलियर के केसेस में रहता है ये जो chronic renal failure C R F के पेशेंट रहते हैं, उसमें किडनी बहुत ज़्यादा श्रिंक हो जाता है और किडनी का काम डायलिसिस मतलब जो डायलिसिस का मशीन होता है वह करता है। मतलब यूरिन नहीं हो रहा है, हफ्ते में तीन बार, चार बार, पांच बार, सात बार, हर रोज डायलिसिस डायलिसिस। तो किडनी बोलता है कि मेरा काम अगर डायलिसिस वाला मशीन कर रहा है, मैं क्यों काम करूं, तो वो श्रिंक होने लगता है। जिस तरह से हम लोग बोलते हैं डिसयूज एट्रोफी, उसी तरह से किडनी जो रहता है ना, जब उसका कुछ काम ही नहीं है तो वो पंगु हो जाएगा, वो सूखते जाएगा सूखते जाएगा, ड्राइनेस आ जाता है। इसमें आयुर्वेद ऐसा बताते हैं कि श्रिंकन किडनीज है ना, तो हमें बस्ती देना चाहिए। तो त्रिमर्मीय अध्याय, चिकित्सा अध्याय देखिए और त्रिमर्मीय सिद्धि स्थान देखिए, चिकित्सा सिद्धि स्थान का वह अध्याय देखिए, तो उसमें बताया है कि शताव्यादि घृत है, फिर उसके बाद में शतावर्यादि घृत है, बहुत सारे ऐसे घृत हैं, उनका अगर बस्ती दे दिया जाए, शतावर्यादि बस्ती का प्रयोग करने से बहुत अच्छा फायदा होता है। जो श्रंकन किडनीज जो है ना वह बहुत काफी हद तक नॉर्मल होने लगता है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हर किडनी का पेशेंट ठीक हो जाएगा, वो तो अभी रिसर्च की बात है कि कितने पेशेंट कितने परसेंट में ठीक होते हैं, क्योंकि ना पेशेंट ना परहेज नहीं पालते हैं। एलोपैथी के डॉक्टर्स बोलते हैं कि आप ना आपका वीकनेस आ रहा है, यूरिया है, क्रिएटिनिन है, बहुत ज़्यादा पानी पीजिए, बहुत ज़्यादा पानी पीजिए। वो पानी पीने से क्या होता है, अग्निमांद्यता होती है और फिर पूरा बॉडी में स्वेलिंग आ जाता है, यूरिन किडनी पास नहीं कर पाती है, किडनी तो थोड़ा फेल हो रही है, किडनी का कार्य कम हो रहा है, तो डायलिसिस करवाते हैं डॉक्टर। डायलिसिस जितना करवाएंगे उतना किडनी और श्रिंक होती जाती है। फिर बाद में एक ऑप्शन रह जाता है <coughs> जब हंड्रेड परसेंट किडनी फेल हो जाती है तो ऑप्शन क्या रहता है कि किडनी ट्रांसप्लांट करना है। आप डोनर का किडनी लेंगे तो वो डोनर का किडनी क्या रहेगा, फॉरेन बॉडी है वो बॉडी के लिए, तो वो बॉडी ना उसको एक्सेप्ट नहीं करती फॉरेन बॉडी को, तो बहुत ज़्यादा इन्फ्लेमेटरी कंडीशन आ जाती है। तो इसलिए इम्यूनोसप्रेसेंट स्टेरॉइड्स दिया जाता है जो इम्यूनिटी को सप्रेस करता है और जो नया ट्रांसप्लांटेड किडनी है उसको वो एडजस्ट करे, इस तरह से बॉडी को सिखाया जाता है। लेकिन अब स्टेरॉइड डिपेंडेंट अगर है पेशेंट तो कितना दिन जिएंगे, एक साल दो साल। अभी भारत के जो वित्त मंत्री थे उनकी भी डेथ हो गई, किडनी ट्रांसप्लांट हुआ था। और फिर एक विदेश मंत्री थी भारत की अभी कुछ साल पहले, अब मैं अभी नाम नहीं बोल सकता, लेकिन उनकी भी मृत्यु हो गई क्योंकि किडनी ट्रांसप्लांट किया था। वो जो बाहर की किडनी है वो उतना टिकाऊ नहीं रहती है। जो कुदरत ने अपनी किडनी दी है ना वही ज़्यादा टिकाऊ रहती है। और ऐसा बताया कि जो अपने वृक्क है मेदोवह स्रोतस के मूल स्थान है, तो हमें मेदोपाचक देना चाहिए। और दूसरा आप बता रहे हैं कि रक्त और मेद के प्रसाद भाग से यह बना है वृक्क, तो हमें रक्त पाचक और मेद पाचक अगर दे देंगे तो किडनी में काफी हद तक फायदा हो जाता है। यह आयुर्वेद का कॉन्सेप्ट है। और मूत्र की उत्पत्ति कहाँ होती है, तो पक्वाशय में होती है, वहां पर ही सारकिट विभजन जहाँ हो रहा है वहीं पे होती है। तो इसलिए चिकित्सा में अगर सी आर एफ के पेशेंट आते हैं तो उसमें बकरे का जो इंटेस्टाइन होता है उसका सूप बना के पिलाया जाता है रोज। तो वो क्या होता है, सामान्य सामान्य से वृद्धि होती, वह देने से पक्वाशय का कार्य अच्छा होने लगता है, सारकिट विभजन अच्छा होने लगता है और फिर किडनीज में फायदा होता है। मैं किडनी पे बहुत अच्छा एक लेक्चर अच्छे से बताऊंगा, थोड़ा टाइम दीजिए, मैं उस पर करूंगा। आज अभी हजरुलयहूद भस्म जो Kidney stone पे काम करता है उस पर बताने के लिए बहुत सारा है, दिमाग में बहुत सारे आ रहे हैं। सर की बात जमदग्नि सर ने जो भी बताया ना वो सारा दिमाग में फिट है, और जब मैं बोलता हूँ ना तो सारी बातें याद आ जाती है। इसलिए ना मैं किडनीज पे कभी तो और करूँगा, नहीं तो लेक्चर बहुत लेट तक जाएगा, मैं बाद में कभी बताऊंगा। तो अगर श्रिंकन किडनीज है ना उसमें डायरेक्ट तो हजरुलयहूद भस्म देने से फायदा नहीं होता। यह श्रिंकन किडनीज में डायरेक्ट काम नहीं करेगी, उसमें हमें शतावर्यादि बस्ती जो बताए त्रिमर्म सिद्धि अध्याय में वह देना पड़ेगा। और अगर स्टोन है तब इसका प्रयोग करिए, और एक रत्ती से आधा रत्ती या दो रत्ती तक करिए। श्रिंकन किडनी से अपना किडनी तो अपना भार सह नहीं पा रही है, फिर ये हजरुलयहूद भस्म का भार कैसे सहेगी? इसलिए बेचारा किडनी श्रिंक हो रहा है, मर रहा है, तो उसको और मारना नहीं हमें। हमें श्रिंकन किडनी में हजरुलयहूद भस्म बहुत ज़्यादा युक्ति से देना है। हर हर श्रिंकन किडनी में Kidney stone है तो हर को नहीं देना है, नहीं तो ये पचने में थोड़ा, अब ये भस्म है पिष्टी है ना, तो पचने में थोड़ा हैवी रहता है, किडनी पे लोड आता है। भले वो साफ कर देगा Kidney stone, लेकिन किडनी को और इंजुरी या डैमेज ना हो, इसलिए श्रिंकन किडनी में इसका प्रयोग नहीं करना चाहिए। अगर करना है तो सावधानी पूर्वक करना चाहिए। डॉक्टर राजकुमार जी नमस्ते, प्रणाम आपको। डॉक्टर जयदेव सिंह जी नमस्ते, प्रणाम आपको। आ, ये सविता जी पूछ रहे हैं कि इंटरनल ईचिंग में इंटरनली देना है या लेप करना है। ईचिंग में जो मैंने बताया कि दाह, फिर पाक, कंडू, ये जो रहता है विचर्चिका, जो शुद्र कुष्ठ जैसे रहते हैं, उसमें बाह्य लेप करना है। इंटरनली ईचिंग के लिए तो कंडुक नगन है ही ना अपना, कंडुक नगन है, वृहदहरिद्रा खंड है, गंधक रसायन है, पंचतिक्त घृत गुगुल है, फिर रक्त शोधन करने के लिए बहुत सारे तिक्त रसात्मक है द्रव्य, फिर रस पाचक, रक्त पाचक, वो सबसे ईचिंग ठीक हो जाता है। डॉक्टर सविता जी बहुत बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन पूछ रहे हैं। नेफ्रोटिक सिंड्रोम में यूज कर सकते हैं क्या? नहीं, नेफ्रोटिक सिंड्रोम में क्या रहता है कि नेफ्रॉन्स जो रहते हैं वह डैमेज हुए रहते हैं और वहां से प्रोटीन प्रोटीन बहुत ज़्यादा निकलता है, नेफ्रॉन ही डैमेज हो रहे हैं। अब नेफ्रोटिक सिंड्रोम में एलोपैथी के डॉक्टर्स क्या करते हैं, स्टेरॉइड्स देते हैं, स्टेरॉइड दे के उसको टिका के रखते हैं, लेकिन फिर से क्या होता है कि इम्यून जो इम्यून सिस्टम है वो वीक होने लगता है। तो जिस तरह से अभी स्टेरॉइड कोरोना के टाइम पे दिया जा रहा है बहुत ज़्यादा, तो इम्यून सिस्टम कम हो रहा है और काला फंगस जो ब्लैक फंगस है म्यूकोरमाइकोसिस, उसके इन्फेक्शन को बचा नहीं पा रहे हैं कि वो कैसे, क्योंकि इम्यूनिटी पूरी तरह से डाउन हो गई है एलोपैथी की दवाई से।
इसीलिए ना आयुर्वेद का अगर करेंगे वो कोविड इम्यूनिटी तो कम से कम बढ़ेगी, मतलब समाग्निश्च समधातु मलक प्रसन्नात्मेंद्र स्वस्थ विजयते, इसलिए उस तरह से हमें सोचना चाहिए। तो नेफ्रोटिक सिंड्रोम में इसका डायरेक्ट यूज नहीं होता है, मतलब मैंने तो नहीं देखा है नेफ्रोटिक सिंड्रोम में अगर इसको देंगे तो वो सिंड्रोम को तो ठीक नहीं करेगा और वो डैमेज करने का चांसेस बढ़ जाता है। डॉक्टर राहुल कपूर जी नमस्ते, प्रणाम आपको। यह पर्टिकुलर हमेशा याद रखिए कि यह पर्टिकुलर Kidney stone की दवाई है और Kidney stone एसोसिएटेड जितने कॉम्प्लिकेशंस या सिम्टम्स हैं, जैसे उल्टी आ रही है, इचिंग हो रही है, किडनी से अगर यूरिया नहीं निकल रहा है, क्रेटिनिन नहीं निकल पा रहा है, तो उस या एल्बुमिन बहुत ज़्यादा आ रहा है, एल्बुमिन आना मतलब कोई ना कोई पैथोलॉजी है वहाँ पे, आ, मतलब पेशाब करने के बाद ना कुछ सफ़ेद पानी आने लगता है तो वो एल्बुमिनेरिया बोलते हैं, उसमें एल्बुमिन जा रहा होता है प्रोटीन, उससे थकावट बहुत ज़्यादा आती है, तो वह अलग चीज़ है। और नेफ्रोटिक सिंड्रोम में भी वाइट वाइट निकल रहा है और नेफ्रॉन्स डैमेज हो रहे होते हैं, उसको बचाने के लिए स्टेरॉइड देते हैं, लेकिन उसका साइड इफेक्ट होता है। तो क्यों ना नेफ्रोटिक सिंड्रोम में हम लोग सर्वतोभद्र रस दें, गोक्षुर का आ, आ, ये स्वरस बना के फ्रेश गोक्षुर दें। गोक्षुर का तो वो कांटे कांटे मिलते ही हैं, जो गाय के शुर की तरह रहता है वो गोक्षुर है, तो वह लेके आए और उबाल के उसके बीज जो रहते हैं उबाल के सुबह शाम पिए तो नेफ्रोटिक सिंड्रोम में बहुत अच्छा फायदा होगा। इसी तरह से पुनर्नवा है, फिर वरुण है, तृण पंचमूल है, यह सब का प्रयोग करेंगे तो नेफ्रोटिक सिंड्रोम में काफ़ी हद तक फायदा होता है। पूरी तरह से नेफ्रोटिक सिंड्रोम ठीक हो गया, पेशेंट ने परहेज भी नहीं पाला और पूरी तरह से ठीक हो गया, इसका कोई डॉक्यूमेंटेशन अभी तक तो नहीं है। और हजरुलयहूद भस्म देखिए नेफ्रोटिक सिंड्रोम ठीक हुआ, ये तो मैंने आज तक नहीं सुना। ये केवल Kidney stone पे काम करता है। डॉक्टर राहुल कपूर जी नमस्ते, प्रणाम आपको। डॉक्टर विकास जी नमस्ते, प्रणाम आपको। डॉक्टर कुसुम पांडे मैडम जी नमस्ते, प्रणाम आपको। डॉक्टर प्रियदर्शनी जी नमस्ते, प्रणाम आपको। डॉक्टर मिनल गिरी जी नमस्ते, प्रणाम आपको। डॉक्टर राजकुमार जी बोल रहे हैं कि अगर स्टोन ब्लैडर में है तो क्या मेडिसिन दें। अगर ब्लैडर में स्टोन है तो कोई बात नहीं, ब्लैडर में स्टोन है तो सिंपल है, तृण पंचमूल का काढ़ा के साथ हजरुलयहूद भस्म दीजिए, तो तृण पंचमूल पूरी तरह से मूत्रल कार्य करेगा और ये हजरुलयहूद भस्म तोड़ देगा, फोड़ देगा। और अगर ब्लैडर में सिस्टाइटिस है, कोई इन्फ्लेमेशन होने की वजह से ब्लड आ रहा है वहाँ पे स्टोन की वजह से इन्फ्लेमेशन हो गया, छिल गया, कट गया वगैरह, तो उसमें सिंपल सिंपल है कि मूत्र विरंजनीय गण की दवाइयाँ दे सकते हैं, मूत्र शोधनीय गण या मूत्र विरेचनीय गण की जो दवाइयाँ हैं वह दे दीजिए, हजरुलयहूद भस्म के साथ दे दीजिए। मूत्र विरेचन करने की दवाइयाँ देंगे तो अच्छे से बहुत यूरिन आने लगता है, पेशेंट को बहुत ज़्यादा फायदा हो रहा है। तो फिर ब्लैडर को अगर इन्फ्लेमेशन बहुत ज़्यादा है स्टोन की वजह से तो ए के टी दीजिए, अमृता गुगुल, कैशो गुगुल, त्रिफला गुगुल, सूक्ष्म त्रिफला, यह सब देने से वहाँ इन्फ्लेमेशन वो ठीक होता है। स्टोन को फोड़ना है तो या बदराश में दे दीजिए या हजरुलयहूद भस्म दीजिए, बहुत अच्छा फायदा होगा। डॉक्टर जगपाल सिंह जी नमस्ते, प्रणाम आपको। डॉक्टर श्वेता जी नमस्ते, प्रणाम आपको। डॉक्टर बलविंदर जी नमस्ते, प्रणाम आपको। आप लोग प्रश्न पूछिए बहुत सारे। डॉक्टर गीता कदम जी नमस्ते, प्रणाम आपको।
डॉक्टर त्यागी चिराग, बहुत बढ़िया क्वेश्चन पूछा, लेकिन यह वहाँ काम नहीं करता। गॉल ब्लैडर स्टोन में भी क्या कार्य करता है क्या सर? ऐसा नहीं है कि हर स्टोन में काम करेगा। फिर आप बोलेंगे कि वो जो क्रशिंग मशीन है बाहर जो हम लोग नींव में डालते हैं वहाँ पर भी काम करेगा क्या? यह हर तरह के स्टोन में नहीं काम करता है, Kidney stone पे ही काम करता है। दूसरी दवाइयाँ जो रहती है ना वो गॉल ब्लैडर स्टोन की और ये कॉमन रहती है, जैसे ताम्र भस्म हो गया वो लेखन कर्म करता है, फिर आ, ये हो गया त्रिविक्रम रस हो गया, वो दोनों पे काम करता है, मतलब गॉल ब्लैडर स्टोन पे भी काम करता है, इस पे भी काम करता है। लेकिन हजरुलयहूद भस्म Kidney stone की स्पेशल दवाई है, तो गॉल ब्लैडर स्टोन में इसका कोई रोल नहीं है, वहां गामित्व ही नहीं है, तो ये काम क्या करेगा। डॉक्टर संजय त्यागी जी नमस्ते प्रणाम आपको। डॉक्टर माधुरी यादव जी नमस्ते प्रणाम आपको। आप लोग प्रश्न पूछिए मैं बताऊंगा आपको। डॉक्टर मिनल गुप्ता जी नमस्ते प्रणाम आपको। डॉक्टर योगेश वर्मा जी नमस्ते प्रणाम आपको। डॉक्टर विमला जी नमस्ते प्रणाम आपको। डॉक्टर विजू जी बोल रहे हैं कि सर इतना प्रैक्टिकल नॉलेज हमें किसी ने नहीं दिया, बहुत बहुत धन्यवाद। लोग ना एनालिसिस ही नहीं करते, लोग ना क्या करते हैं ना कि लोग ना हमारे कोई फार्मूला लेके आए, चोरी करके लाए और वो फार्मूला दे दिया, कभी सोचते नहीं है कि हजरुलयहूद भस्म कहाँ देना है, कब देना है, क्यों देना है और क्या फायदा होता है, उसका एनालिसिस करना वो नहीं देते। वो एक पेटेंटेड मेडिसिन लाते हैं, बाबा रामदेव का अश्मरी हर कषाय दे दो, उसमें प्रिस्क्राइब कर दो, पेशेंट को फायदा हो रहा है नहीं हो रहा है उस पर ध्यान ही नहीं देना। ऐसा नहीं होता आयुर्वेद। अगर आपको सक्सेसफुल प्रैक्टिशनर बनना है तो आपको ना एक एक चीज़ का एनालिसिस करने आना चाहिए। हमारे पास ना दिमाग ऐसा लगे साइंटिस्ट की तरह कि हमारे पास दस पेशेंट आ रहे हैं Kidney stone के, तो उनको हमने किसी को बदराश में चूर्ण दिया या बद्री पत्र चूर्ण दिया और कुछ लोगों को हजरुलयहूद भस्म दिया। फिर कंपैरेटिव स्टडी करिए कि इसको फायदा हुआ कि इसको फायदा हुआ और इसका कितने एम एम का स्टोन को डिसॉल्व करने में, ब्रेक डाउन करने में फायदा हुआ हजरुलयहूद भस्म, उसका एक डेटा रखिए। तो इस इस तरह से करेंगे ना तो मजा आएगा, और जब कभी प्रेजेंट करना होगा ना तो आप बता सकते हैं, बहुत मजा आता है आयुर्वेद में अगर प्रैक्टिस किया इस तरह से तो। डॉक्टर राहुल शर्मा जी नमस्ते प्रणाम आपको। डॉक्टर भावना सिन्हा जी नमस्ते प्रणाम आपको। डॉक्टर रितिका बाली जी नमस्ते प्रणाम आपको। डॉक्टर सुखमंत मिश्रा जी नमस्ते प्रणाम आपको। डॉक्टर मीना जी बोल रही हैं कि रिकरेंट स्टोन फॉर्मेशन में क्या देना चाहिए, कोऑक्सिलेट का स्टोन है। सबसे बढ़िया तो है कि वमन करा दीजिए, विरेचन करा दीजिए। जो बताया है ना आचार्य चरक जी ने बताया है, वाग्भट ने बताया है कि प्रावट ऋतु में हमें वमन देना है, फिर उसके बाद में वर्षा ऋतु में बस्ती देना है और इसके बाद में शरद ऋतु में विरेचन करना है। बार बार साल भर में आप शुद्धि कराते रहिए ना, बार बार अगर कराएंगे तो बहुत अच्छा फायदा हो। एक तो मुझे अभी याद आ गया, आप लोग ना एक बात याद आ गया, बोलते बोलते याद आ गया, एक बार ना क्या हुआ कि मैं जब प्रैक्टिस शुरू किया प्रैक्टिस शुरू किया ना तो मेरे को बहुत जोश आया था। मैं जमदग्नि सर के पास आया ना तो आ, मेरे को ना एम डी करना था, तो सर बोले नहीं नहीं अभी एम डी मत करो, अभी प्रैक्टिस करो। तो मुझे सर इतना मतलब मोटिवेट करते थे ना, तो मैंने ऐसे बोला कि मैं जो भी पेशेंट आएगा, और वमन का सीजन भी था, जो भी पेशेंट आएगा मैं वमन कराऊंगा, जो आएगा वमन, जो आएगा वमन। तो मेरा नाम सब लोगों ने उल्टी वाले बाबा रख दिया था, ठीक है। पूरे एरिया में ऐसे उल्टी। और ये जो हॉस्पिटल बना है ना मेरा, खराड़ी चंदननगर पुणे में, ये खाली जगह रहती थी, पूरी खाली जगह था। और मैं क्या करता था कि जिस तरह से म्यूजिकल चेयर पार्टी रहती है ना, उस तरह से मैं पंद्रह या बीस या पच्चीस ऐसे चेयर रख देता था। वो मेरे पापा एयरफोर्स में थे, तो कैंटीन में चेयर मिलता था, प्ला वो जो रहता है वो प्लास्टिक का जो रहता है ना, वो चेयर मिलता था। और मैं सभी लोग को ऐसे गोल रख देता था। और सभी के लिए ना मैं काढ़ा बनाता था, यष्टि मधु फांट और ना मदन फल का चाटन करके। सुबह जल्दी उठ जाता था दो ढाई बजे, और गर्म करके और रख देता था। दो तीन घंटे में थोड़ा सा ल्यूकवार्म हो जाएगा। और सारे पेशेंट आते थे, सबको वमन, सबको वमन, स्नेहन स्वेदन करके सबको वमन। तो इस तरह से ना एक बार याद है मुझे कि मैं एक पेशेंट को ना Kidney stone था, Kidney stone था और वो कुछ तो दस एम एम दस एम एम के चार पांच स्टोन थे, दोनों किडनीज में थे। और मेरे को ऐसे जोश आया था कि मैं कोई भी बीमारी रहे पहले शोधन करना है, वमन कराना है। और वो मैंने पेशेंट को ना ये दिया वमन का यष्टि मधु कांट फांट पिलाते गया। और ना ऐसे मैं बोलता था कि आप सब लोग ना वमन करिए, बहुत मजा आएगा। ऐसे लोग ना पीते थे एक दूसरे को देख के, पीते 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 ना वो एक पेशेंट को क्या था कि उनको ना यूरिनेशन होने लगा। यूरिनेशन होते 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 उनके चार पांच स्टोन निकल गए, मतलब उधर ही पैंट में ही हो गए, जेंट्स पेशेंट थे। तो और उल्टी कम हुआ और यूरिनेशन ज़्यादा हुआ उनको, शायद भय की वजह से हो रहा होगा या कुछ भी। तो मैंने जाके जमदग्नि सर को बताया कि सर मैं तो मेडिसिन दे रहा था वमन का और पेशेंट के स्टोन निकल गए। तो सर तो इतना खुश हो गया कि तू काहीच दे पण पेशेंट बरा होणार, मतलब तुम कुछ भी दो पेशेंट तो ठीक ही होंगे तुम्हारे हाथ से। तो मुझे इतना और अच्छा लगा। तो अ, मतलब यहाँ पे कुछ और चिकित्सा था, मतलब मूत्र प्रवृत्ति ज़्यादा होने लगी इतना पानी पिलाने की वजह से, और वो स्टोन निकल गया। और निकलने के बाद पेशेंट वॉशरूम में गया और उसने वहाँ से निकाला और ऐसे धो के दिखाया कि देखिए डॉक्टर मेरे को स्टोन निकलते हुए फील हुआ। और फिर वो उन्होंने एक पैकेट में दे दिया। फिर मैंने प्लास्टिक के उस पर लेके और सर को दिखाया था कि सर ये देखिए मेरे पेशेंट को वमन कराते कराते ये उसका स्टोन निकल गया। सर बहुत खुश हुए। और जमदग्नि सर इतने अच्छे हैं ना, वो कभी भी ऐसे प्रोत्साहित करते हैं कि और करो और करो। तो इसलिए वो मुझे वो सीन याद आ गया वो चीज़। डॉक्टर प्रदीप जी नमस्ते प्रणाम आपको। डॉक्टर सिद्धेश जी नमस्ते प्रणाम आपको। डॉक्टर सुवर्णा जी नमस्ते प्रणाम आपको।
डॉक्टर स्वाति शर्मा जी नमस्ते प्रणाम आपको। डॉक्टर आकांक्षा जी नमस्ते प्रणाम आपको। डॉक्टर त्यागी चिराग जी नमस्ते प्रणाम आपको। डॉक्टर प्रियदर्शनी जी नमस्ते प्रणाम आपको। डॉक्टर निर्मला जी ये बोल रही हैं ये कहाँ मिलता है? ये मिलता तो अरब में है, वहाँ से लेके आके यहाँ पर बेचा जाता है। हर पंसारी की दुकान पे आपको मिल जाएगा हजरुलयहूद भस्म। लेकिन शुद्ध क्वालिटी का मिल रहा है कि नहीं, शोधन मारण किया है कि नहीं, वह देखना बहुत जरूरी होता है। अगर अशुद्ध आप यूज करेंगे तो पेशेंट को जरूर तकलीफ होगी, उससे अग्निमांद्य होगा, उसको ठीक होने के बजाय दूसरा तकलीफ होगा। इसलिए शुद्ध और प्यूरिफाइड अच्छी तरह से किया हुआ वह इसका प्रयोग करिए। अब जैसे क्या है ना कि Kidney stone हो जाता है तो डॉक्टर्स बोलते हैं कि जिसमें कैल्शियम ऑक्सलेट रहता है, जैसे टमाटर है, टमाटर के बीज नहीं खाना चाहिए क्योंकि टमाटर के, और सबको Kidney stone नहीं होता, कुछ लोगों के बॉडी की टेंडेंसी होती है कि उनको रिकरेंस होता है, तो उनको टमाटर का बीज नहीं खाना चाहिए। फिर पत्ते वाली सब्जियां नहीं खानी चाहिए क्योंकि उसमें ये कैल्शियम ऑक्सलेट फॉस्फेट बनाने की पूरा केमिकल रहता है, तो एकदम पूरी तरह से पालक वगैरह जो रहता है उनको बंद किया जाता है। और टमाटर कौन लाया? तो अंग्रेज लेके आए भारत में। उसके पहले ये Kidney stone जो था टमाटर की वजह से नहीं होता था, कम पानी पीने की वजह से होता होगा, या रेगिस्तान में लोग जा रहे हैं, ट्रैवलिंग कर रहे हैं, पानी कम पी रहे हैं, उसकी वजह से हो रहा होगा। लेकिन टमाटर जब से आया है तब से Kidney stone के प्रॉब्लम ज़्यादा बढ़ गए हैं। और ना जहाँ पानी कम मिलता है, जैसे कि महाराष्ट्र में ना पहले पानी का बहुत प्रॉब्लम होता था तो Kidney stone के पेशेंट बहुत मिलते थे। राजस्थान वगैरह में जाएंगे भारत में तो वहाँ पर भी Kidney stone के बहुत ज़्यादा पेशेंट ऐसे मिलते थे। और मैंने ये खुद देखा है कि राजस्थान में ये होता है, Kidney stone ज़्यादा होता है। जहाँ पर जो चीज़ का अभाव रहता है वहाँ वो बीमारी होने का चांसेस रहता है। डॉक्टर वैशाली जी नमस्ते प्रणाम आपको। मैं जो बता रहा हूँ ना ये प्रैक्टिकल चीज़ बता रहा हूँ, ये बात आप लोगों को कोई नहीं बताएगा, वो लोग बताएंगे लेकिन सब लोग छुपा छुपा के रखते हैं। डॉक्टर सुशांत साहू जी नमस्ते प्रणाम आपको। डॉक्टर रजनी शर्मा जी बोल रहे हैं कि सर बदराश्म में क्या इंग्रेडिएंट्स हैं? वह भी एक अलग तरह का पत्थर होता है, वह भी अश्मरी भेदन के लिए प्रयोग किया जाता है, बदराश्म चूर्ण। उसके बारे में मैं कभी लेक्चर लूंगा तो आपको बताऊंगा। आज हम हजरुलयहूद भस्म के बारे में देख रहे हैं तो उसके बारे में कर सकते हैं। डॉक्टर आकांक्षा जी बोल रहे हैं कि sir how can I join in case discussion in night. मैं आपको जूम का आईडी देता हूँ ना, आप ज्वाइन कर लीजिएगा। डॉक्टर आकांक्षा जी आप तो आती है ना शायद, मैं तब भी आपको दे दूंगा। डॉक्टर संदीप जी नमस्ते प्रणाम आपको। आकांक्षा जी आप जो सुबह आती हैं अष्टांग हृदय का जो जूम आईडी मिलता है उस वही सेम आईडी से आप आ सकते हैं पासवर्ड से। डॉक्टर संदीप जी नमस्ते प्रणाम आपको। डॉक्टर सत्यवान जी बोल रहे हैं कि सर जी अश्मरी में कजली दो रत्ती, संगी यहूद दो रत्ती, यवक्षार दो रत्ती मिलाकर गोखरू काढ़ा देने से अच्छा परिणाम आता है। ये मैंने कई बार प्रयोग किया है। देखिए सत्यभान जी ने एक अच्छा बहुत बढ़िया फॉर्मूला बताया, कजली दो रत्ती है। कजली जो रहता है वो योगवाही रहता है और वह गामित्व बढ़ा देता है, स्रोतस में वह मेडिसिन को अच्छे से लेके जाता है। तो मैंने भी यही बताया ना, संगे यहूद का मतलब है हजरल यहूद भस्म, उसका पर्याय नाम है, दो रत्ती। और यवक्षार मैंने भी बताया, उसको गोखरू काढ़ा मूत्रल दवाइयों के साथ। अब क्या है कि पत्थर को तोड़ने वाला कोई चीज है और पानी को निकालने वाला गोक्षुर जो है मूत्र प्रवृत्ति को और बढ़ा देता है, मूत्रल है किडनी के लिए रसायन है, इसलिए गोक्षुर को हाथ के साथ देने से फायदा होता है। आपने जो बताया वही मैंने भी बताया, इसमें बस आपने कजली ऐड कर दिया, तो ठीक है ना, कोई बात नहीं। डॉक्टर गौरव शर्मा जी बोल रहे हैं कि प्रणाम गुरुजी, जैसे आपने स्किन हार्ट लंग पर एक लेक्चर की सीरीज दी, उस तरह से कैंसर पर भी आप एक लेक्चर ली। मैं करूंगा, लेकिन जो ये आयुष दर्पण के जो फाउंडेशन के डायरेक्टर हैं वह डॉक्टर नवीन जोशी सर से आप रिक्वेस्ट करिए, वह अगर मेरा अरेंज कराएंगे तो मैं एक सीरीज लूंगा हर बीमारी पे, तो फिर वो ज़्यादा, क्योंकि जो भी एक्टर रहता है उसका अपना डिसीजन नहीं रहता, जो फिल्म का प्रोड्यूसर रहता है और फिल्म का फाइनेंसर या प्रोड्यूसर रहता है, डायरेक्टर रहता है, वो लोग जो बोलते हैं मुझे आज ये पढ़ाना था, वो सर ने मुझे बोला था, मैं पढ़ाने को कुछ भी पढ़ा सकता हूँ। डॉक्टर राज कुमार धवन जी बोल रहे हैं कि क्या हजरल यहूद भस्म और शिलाजीत दोनों साथ में यूज कर सकते हैं? कर सकते हैं ना, करिए ना आप। अब शिलाजीत का प्रयोग करना है आपको, चंद्रप्रभा में भी शिलाजीत है, तो आपको बल बढ़ाना है, पेशेंट का ताकत देना है, तो शिलाजीत का प्रयोग करिए। हजरल यहूद भस्म पथरी को निकालेगा, इसका काम अलग है, इसका काम लेखन करके अश्मरी का भेदन करके करता है। शिलाजीत तो है वो ताकत दे देता है, आप दोनों कर सकते हैं साथ में। डॉक्टर विनय मित्तल जी नमस्ते, प्रणाम आपको। डॉक्टर चित्रकर्ष परमार जी बोल रहे हैं कि चित्रकर चित्रक्ष परमार Parmar, glottic stenosis after tracheostomy, क्या आयुर्वेद दवा गंडमाला कंडन रस वृद्धवधि एक्स्ट्रा काम कर सकती है ना? आ, अगर आपको चिकित्सा का मार्गदर्शन करें, आप क्या करिए डॉक्टर परमार जी, आप ना इंटरेक्टिव सेशन में आइए आज, मैं आपको आईडी पासवर्ड देता हूँ जूम का, आप ये केस को अच्छे से बताइए। ये केवल एक फॉर्मूला, एक डिजीज और व्याधि प्रतिनिक दवाई पूछेंगे तो ऐसा नहीं होगा, आप केस डिस्कस करिए, हम अच्छे से बताएंगे आपको। डॉक्टर प्रदीप गुप्ता जी नमस्ते, प्रणाम आपको। डॉक्टर विजय सावंत जी नमस्ते, प्रणाम आपको। डॉक्टर मुकेश जी नमस्ते, प्रजा मुकेश प्रजापति जी नमस्ते, प्रणाम आपको। डॉक्टर प्रतिभा जी का बहुत अच्छा अच्छा क्वेश्चन होता है, how to use बद्राश्म चूर्ण फॉर Kidney stone, suggest अनुपान। मैं बद्राश्म चूर्ण पे जब लेक्चर लूंगा तो मैं बताऊंगा ना आपको। डॉक्टर टिंकल यादव जी नमस्ते, प्रणाम आपको। डॉक्टर चित्रक्ष परमार जी पूछ रहे हैं कि एपिग्लोटिस के सूजन में आफ्टर ट्रैकियोस्टोमी में क्या कर सकते हैं, मॉडर्न में तो सर्जरी क्या कहा है और कोविड के कारण जो मन मान जा नहीं सकते, वमन नहीं जा सकते। इसमें क्या करना है ना कि जो भी है ना, इसमें मैं अभी ऐसे ही बता देता हूँ शॉर्टकट में कि जो ना ये है हिक्का चिकित्सा में पुष्कर मूल बताया है, जो म्यूकोजल मेम्ब्रेन को स्ट्रेंथ देता है और इन्फ्लेमेशन को ठीक करता है। तो एपिग्लोटाइटिस जो है उसमें अगर इन्फ्लेमेशन को ठीक करना है तो यष्टि मधु सिद्ध घृत अगर दे दिया जाए, यष्टि मधु लेके आइए, घृत कल्पना बना के सिद्ध करिए, या पुष्कर मूल दीजिए, फिर उसके बाद कर्कट श्रृंगी दीजिए। जो हिक्का चिकित्सा में मेडिसिन बताए उसका प्रयोग यहाँ पर करना है, बहुत अच्छा फायदा होता है, सर्जरी की जरूरत ही नहीं पड़ती आपको। अगर ये पेशेंट मुझे मुझसे ठीक करवाना है तो आप मुझे बताइए व्हाट्सएप पे, मैं नंबर देता हूँ, मैं इनको ठीक कर सकता हूँ, बिना सर्जरी के ठीक कर सकता हूँ। डॉक्टर गौरव शर्मा जी बोल रहे हैं कि गॉल ब्लैडर डक्ट में स्टेनोसिस है तो अस्थि मज्जा पाचक आरोग्यवर्धिनी वटी ताम्र भस्म त्रिविक्रम रस काम करेगा क्या? पेशेंट सिम्टम्स पित्त के हैं। तो स्टेनोसिस है वहां पर अस्थि मज्जा का आपने क्या सोचा, क्यों सोचा? मुझे वो स्टेनोसिस में ये समझ नहीं आ रहा है। वहां पर रुक्षता बहुत ज्यादा बढ़ी है, रुक्षता बढ़ी है और आप आरोग्यवर्धिनी देंगे तो वह तो और रुक्षता बढ़ाएगी। वह लेखन करने वाली द्रव्य है, यकृत का उत्तेजन करती है, सब ठीक है, लेकिन उसमें कुटकी और नीम है। स्टेनोसिस में रुक्षता बढ़ी है, ड्राइनेस आया है, और त्रिविक्रम रस दे रहे हैं, सब कुछ दे रहे हैं। आप ना क्या कर रहे हैं मालूम है क्या? गॉल ब्लैडर डक्ट में स्टेनोसिस है तो जिस तरह से ना युद्ध करना है तो आपका ना कोई भी जैसे मिसाइल छोड़ना है या फिर जहाज उड़ाना है, तो अभी जैसे पाकिस्तान ने अटैक किया भारत पे, जब सर्जिकल स्ट्राइक हुआ ना, तो उनके जो ऑफिसर थे, जो पायलट थे, उनको उतना नॉलेज ही नहीं था। वो लोग आए, हमला करने आए, और इंडिया के जो लड़ाकू विमान थे वो पहले से तैयार थे, उनका पीछा करते करते वो लोगों ने भगा दिया उनको। तो जो ये विंग कमांडर अभिनंदन को उन्होंने पकड़ा, वो सब मालूम है। तो ये जो आप चिकित्सा दे रहे हैं वो सही है, लेकिन बीमारी कुछ और है और दवाई कुछ और दे रहे हैं, ऐसा ये नहीं होता है। आप स्टेनोसिस में अगर ये सब आरोग्यवर्धिनी वटी, ताम्रभस्म, त्रिविक्रम भस्म ये देंगे तो स्टेनोसिस और बढ़ेगा, वो और तकलीफ होगा, पेन और बढ़ेगा। यहाँ पर आप ना ये केस बताइए, मैं आपको अच्छे से बता पाऊंगा। कोई भी दवाई कहीं भी नहीं देना है, ऐसा नहीं होता, फिर और पेशेंट को तकलीफ होती है, फिर वो इमरजेंसी कंडीशन में जाते हैं, स्टेनोसिस और बढ़ेगा, वो जाएंगे एडमिट एडमिट कर दिए जाएंगे, फिर एलोपैथी के डॉक्टर बोलेंगे कि आयुर्वेद का साइड इफेक्ट हुआ है, क्योंकि आप इतना त्रिविक्रम रस, ताम्र भस्म ये सब दे रहे हैं, ये रुक्षता करता है, लेकिन के साथ में स्टेनोसिस को और बढ़ा सकता है ये। कोई भी दवाई कहीं भी कुछ भी मत दीजिए। डॉक्टर सोनम जी नमस्ते, प्रणाम आपको। डॉक्टर गौरव शर्मा जी बोल रहे हैं कृपया मार्गदर्शन करें। क्या मार्गदर्शन करना है, सब तो कर ही रहा हूँ। डॉक्टर रवि प्रताप सिंह जी नमस्ते, प्रणाम आपको। डॉक्टर राजेंद्र सिंह जी नमस्ते, प्रणाम आपको। डॉक्टर हरजीत सिंह जी नमस्ते, प्रणाम आपको। उल्टा पुल्टा दवाई चिकित्सा मत दीजिए, कोई फार्मूला बेस्ड चिकित्सा मत दीजिए। फार्मूला बेस्ड चिकित्सा करेंगे तो फेल होंगे। आपको फेलियर वाला डॉक्टर बनना है क्या? फेलियर वाला बनना है तो करिए, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। डॉक्टर आकांक्षा जी नमस्ते, प्रणाम आपको। डॉक्टर अखिलेंद्र जी नमस्ते, प्रणाम आपको। डॉक्टर अनीश जी नमस्ते, प्रणाम आपको। डॉक्टर आकांक्षा जी बोल रहे हैं कि Sir any type of obstruction in kidney and associated organ can it can be used. यह ऐसा नहीं है, ऑब्स्ट्रक्शन अगर हुआ है तो वहाँ रुक्ष गुण बढ़ा हुआ है कि कफ का कफ का क्या गुण बढ़ा हुआ है, कफात्मक है कि रुक्षात्मक, मतलब वायु का रुक्ष गुण से बढ़ा हुआ है। ऑब्स्ट्रक्शन को समझिए, कोई भी रास्ता रुका है, कोई भी ऐसे यहाँ पर कोई भी चीज रुका हुआ है तो हमें वो रुक्ष गुण से बढ़ा हुआ है या क्लेद के वजह से हुआ है या कफ जमा है, उस हिसाब से ऑब्स्ट्रक्शन का चिकित्सा चिकित्सा करना चाहिए। ऐसी कोई भी दवाई कोई कहीं भी नहीं देना, ये ऑब्स्ट्रक्शन की दवाई नहीं है, ये Kidney stone का अश्मरी भेदन करने का दवाई है। कॉन्सेप्ट को समझिए। अच्छा, डॉक्टर संदीप जी बोल रहे हैं सर अब अच्छे हैं जी। डॉक्टर त्यागी जी बोल रहे हैं कि सर केस डिस्कशन वाली क्लास कब होती है? साढ़े आठ से दस बजे तक होती है, आप आ जाइए। जूम का मैं आपको लिंक आईडी देता हूँ, आप आ जाइए। डॉक्टर रवि प्रताप जी बोल रहे हैं कि कुल्थी दाल के काढ़े के अनुपान के रूप में प्रयोग कर सकते हैं क्या इन रेनल स्टोन्स? हंड्रेड परसेंट कर सकते हैं। कुल्थी दाल का काढ़ा जो रहता है, और कुल्थी का दाल जो है ना वो खाना नहीं चाहिए, नहीं तो मुंह में छाले पड़ जाते हैं बहुत ज़्यादा ना, मतलब ओरल अल्सर होता है। तो काढ़े के अनुपान के काढ़ा देना है, काढ़ा नहीं तो युष, युष कल्पना बोलते हैं, जो दाल से काढ़ा बनता है उसको युष बोलते हैं, उसके अनुपान के साथ दे सकते हैं रेनल स्टोन में। अश्मरी भेदन में वो ज़्यादा अच्छा अनुपान रहता है। डॉक्टर अनीता जी बोल रहे हैं कि सर रेनल कोलिक पेन में किस तरह दे सकते हैं? रेनल कोलिक पेन में इसको देने से फायदा होता है ना, इसको ये दीजिए ना, जैसे दशमूलारिष्ट मैंने बताया, तृण पंचमूल का काढ़ा देने से, फिर अवपीड़क स्नेह मैंने बताया ना, वह दे दीजिए। अलग अलग कंडीशन में अलग अलग हिसाब से दे सकते हैं। सबसे पहले तो रीनल कॉलिक पेन है, तो अगर पेन हो रहा है तो आपको डायग्नोसिस करना पड़ेगा। डायग्नोसिस के लिए आपको यू एस जी कराना पड़ेगा, अल्ट्रासोनोग्राफी में पता चलेगा कि स्टोन कहाँ पे अटका हुआ है, क्यों पेन हो रहा है, हाइड्रोनेफ्रोसिस कित, कितना है, कितने एम एम का है, तो वो डायग्नोस्टिक वो करके फिर उस हिसाब से आपको युक्तिपूर्वक। और यह चीज़ ना केवल फार्मूला बेस से मत करिए कि केवल सिस्टोन टैबलेट दे दिया हिमालय का और स्टोन का पेन कम हो गया, ऐसा नहीं है आयुर्वेद। फार्मूला बेस मत करिए, हर पेशेंट को एनालिसिस करिए, समझिए। आप लोग डॉक्टर हैं, आप लोग ऐसे वो रास्ते में होते हैं ना, खानदानी आयुर्वेदिक दवा खाना, तंबू लगा के बैठ जाते हैं और चार पांच फार्मूला लेके बैठ जाते हैं, उनमें और आप लोगों में, क्योंकि आप लोग बी एम एस डॉक्टर हैं, हाईली क्वालिफाइड डॉक्टर लोग में कुछ तो होना चाहिए कि एनालिसिस करके देना है। डॉक्टर मतलब डॉक्टर होता है। और वो जो अब ऐसे देखेंगे तो पंसारी की दुकान वाला भी दवाई दे सकता है, उसके पास दस लोग ग्राहक आते हैं, क्या क्या दवाई ले, वो नॉन मेडिकल लोग भी दवाई दे के ठीक करते हैं। तो उनमें और आप में क्या फ़र्क है? आप लोग को इसलिए ना वातज पित्तज कफज क्या है वह समझिए, और कोई शर्माने वाली बात नहीं है। नहीं आता तो आप मेरे से पूछिए, आप इंटरेक्टिव सेशन में आइए, पूछिए, समझिए, जानिए और अच्छे से इलाज करिए। मैं ये चाहता हूँ।
डॉक्टर रचना त्रिपाठी जी बोल रहे हैं कि बी पी एच के पेशेंट को दे सकते हैं क्या, रिपीटेड यू टी आई भी रहता है तो? बिल्कुल भी नहीं दे सकते हैं। यह काम करता है, अश्मरी भेदन का काम करता है। यह बी पी एच जो रहता है, प्रोस्टेटो हाइपरट्रॉफी जो रहता है, बिनाइन प्रोस्टेट हाइपरट्रॉफी, उसमें ये काम नहीं करेगा डायरेक्ट, इसमें काम नहीं करेगा, उसके लिए अलग दवाई रहती है। डॉक्टर चित्त रक्ष जी बोल रहे हैं कि जी बहुत धन्यवाद आपका, कृपया इंटरेक्टिव सेशन में जुड़ने की तारीख और व्हाट्सएप नंबर दे दीजिए, मैं अभी बता रहा हूँ। संदीप कुमार जी बोल रहे हैं कि सर यजुर्वेद चंद्रभाग वटी भी दे सकते हैं? हाँ दे सकते हैं। चित्कृष्ण जी बोल रहे हैं कि एक फार्मूला से हल नहीं होगा, रोगी सच में काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड है। आप मेरे को ना व्हाट्सअप करिए, अपना रिपोर्ट्स भेजिए, अच्छे से डायग्नोसिस करेंगे, अच्छे से हेतु निकालेंगे, संप्राप्ति बनाएंगे और अच्छे से करेंगे। अगर आप चाहते हैं कि आपका पेशेंट ठीक हो तो अच्छे से करिए, ऐसे आलतू फालतू चीज़ दवाई दे के। और और क्या है ना, Kidney stone के पेशेंट मैंने देखे हैं, लोग बीस बीस साल से दवाई खिला रहे हैं और सिस्टोन टैबलेट खिला रहे हैं, ये खिला रहे हैं, वो खिला रहे हैं, पेशेंट ठीक नहीं होता। फिर डॉक्टर का खुद का कॉन्फिडेंस लेवल कम होता है, पेशेंट तो होगा ही ऐसे कि फ़ायदा नहीं हो रहा, पैसे जा रहे हैं। डॉक्टर फिर क्या करते हैं, एंटी डिप्रेसेंट खाते हैं दवाई। ये नहीं कि किताब पढ़ेंगे खोलेंगे। एक बात ये भी है कि नॉर्थ इंडिया में पढ़ाने और समझाने वाला कोई नहीं है कि किस तरह से प्रैक्टिकल फ़ायदा होता है। सब लोग जो प्रैक्टिस कर रहे हैं वो सब फार्मूला बेस से कर रहे हैं, कोई पढ़ाने वाला भी नहीं है। तो जो भी अपना क्लिनिक में बैठा है ना डॉक्टर, वो एंटी डिप्रेसेंट दवाइयाँ लेता है या वो रेफर कर देता है। डिप्रेशन आता है, पेशेंट ही नहीं ठीक होते हैं, दवाइयाँ तो दे रहे हैं। अब इस दवाइयों से पेशेंट क्यों नहीं ठीक हो रहे हैं, उसका कारण यह है कि ये तो पेटेंटेड दवाइयाँ दे रहे हैं, फार्मूला बेस दे रहे हैं, इसलिए रिजल्ट नहीं आता। आप लोग ना ऐसा मत करिए, मैं चाहता हूँ आप लोग अच्छे से करिए और सक्सेसफुल बनिए। आप लोग सक्सेसफुल बनेंगे तो ये मत सोचिए कि मेरा कुछ कम हो जाएगा, मेरा तो और बढ़ रहा है, धन्वंतरी भगवान तो मुझे और बढ़ा रहे हैं, मेरा कुछ भी कम नहीं होता। मैं आप लोग को बढ़ाऊंगा ना तो मेरा बहुत अच्छा हो रहा है। मैं अपना ये देखिए जूम I D और पासवर्ड दे रहा हूँ। विद्या जितना बांटते हैं ना उतना विद्या बढ़ता है, ऐसा मैं जानता हूँ और मेरे गुरुजी ने मुझे सिखाया है। तो मैं जो भी फॉर्मूला बताता हूँ, जो भी कुछ सिखाता हूँ, मेरा कभी कुछ कम नहीं होता। मेरा टैलेंट मेरे पास है, मेरा स्किल मेरे पास है, मेरा दवाई मेरे पास है, तो मेरा कभी कम नहीं होता। ये देखिए मैंने ना अपना व्हाट्सअप नंबर, फ़ोन नंबर दे दिया है, जूम का पासवर्ड आईडी दे दिया है। आप लोग इंटरेक्टिव सेशन में आइए साढ़े आठ बजे और अच्छा से अच्छा डॉक्टर बनिए। मतलब आप लोग को जो राजवैद्य बोला जाता था कि राजवैद्य, इनके पास ठीक होते ही है patient, hundred percent result with no recurrence. एक बार Kidney stone ठीक हुआ, मे-, मेरे पास, मुझे मालूम है कि मैंने उन्नीस साल पहले जो लोगों को ठीक किया किडनी पेशेंट, जो मैंने शुरुआत में किया था, वो फिर से नहीं आए पेशेंट मेरे पास। मैं उन, उनका इंतजार करता हूँ कि कभी तो Kidney stone हो, कभी तो आए, लेकिन वो आते ही नहीं है, पेशेंट ही नहीं रहते हैं वो। इस तरह से आप लोग को चिकित्सा करना है कि परमानेंट ठीक करना है उनको, ताकि पेशेंट भी कहीं भी रहे उन्हें आप लोग को याद करे कि हाँ वो डॉक्टर ने परमानेंट बिना ऑपरेशन के ठीक किया। इस तरह से चिकित्सा करिए आप लोग, ठीक है। तो मैं साढ़े आठ बजे मिलता हूँ। मैं आप लोग को शुभकामनाएं देता हूँ, अच्छे डॉक्टर बनिए और अच्छा से पढ़ के समझ के अच्छे से चिकित्सा करिए। प्रणाम, नमस्ते।